हेलो दोस्तों, मैं Bishan Dutt tips only win से। आज हम बात करेंगे दोस्तों HYDERABAD RACE की। 18 दिसंबर की रेस है 2023 और पहली रेस एक बज के पंद्रह मिनट में, आखिरी रेस चार बज के पैंतालीस मिनट में। टोटल सात रेस है दोस्तों। और यार मैंने पहले भी एक बार आप लोगों को बताया था कि अगर मतलब टिप्स मैं वीडियो अगर ना डाल पाऊँ कभी तो आप ना ब्लॉग स्पॉट, मेरी एक साइट है W W W dot tips only win dot blog spot dot com, तो वहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं। बाकी मैं डिस्क्रिप्शन में वो लिंक शेयर कर दूंगा। तो यहाँ पे <clears throat> मुंबई में जिसे कहते हैं मुर्फी की राइडिंग बहुत बढ़िया लगी यार, नो डाउट। दोनों घोड़े जेंडाई तो है ही, घोड़े में भी जान थी और बट चैमनिक्स जो घोड़ा यार उसको ही बहुत बढ़िया राइड करके जिताया घोड़े ने। और उम्मीद करते हैं वैसे ही कुछ आगे भी और रेसें देखने को मिले जॉकी से। और हैदराबाद में पहली रेस 1100 मीटर की है, टू ईयर ओल्ड। पहली रेस का पिक रहेगा मेरा एक नंबर बेलिंगम, लास्ट टाइम गुड सेकंड हुआ है। और सूरत से यहाँ पे एस जे मॉलिन बैठ गया इस बारी। हैंगिन हुआ था घोड़ा, फ्रंट निकल के हजार सौ मीटर शॉर्ट जाना है। उम्मीद करते हैं 1100 में घोड़ा जीते यहाँ पे। सेकंड रेस 1200 मीटर क्लास फोर की है। यहाँ पे सिंगल हॉर्स यहाँ पे दिख रहा है मुझे, मतलब वैसे जो विनर हॉर्स है और दो run back to back superior कह सकते हैं। त्रिपुरारी के आ, आगे गुड सेकंड लगा, फिर उसके बाद लास्ट टाइम जीता है 1000 मीटर में। और दोनों रन इकरम आलम के नीचे हैं और उम्मीद करते हैं एक और बेटर रन देखने को मिले। थर्ड रेस, थर्ड रेस यहाँ पे अपनी 1200 मीटर क्लास टू की है। यहाँ पे से एक तरीके से कारवां शुरू हो रहा है सूरज नायडू का और back to back Suraj Naidu वाले घोड़े लक्ष्मण सिंह जी के साथ में कनेक्शन, चार नंबर ब्रिलियंट स्टार। आ, पिछले सीजन में था हैदराबाद में दो रन जीता, फिर उसके बाद अभी गुड थर्ड लगा है असु मोरक्को के साथ में। फील्ड टाइट थी बट उसके बाद भी 1400 में अगर रन देखा जाए तो सुपीरियर था। 200 मीटर शॉर्ट जाना है, सूरत से सूरत सेम जॉकी, उम्मीद करते हैं घोड़ा जीते यहाँ पे। चौथी रेस 1600 मीटर क्लास थ्री की है और यहाँ पे जो मैं पिक लेके चलूंगा दोस्तों, दो नंबर ह्यूज कैपेट, ये मगन सिंह जी का बहुत बढ़िया घोड़ा है और लास्ट टाइम यार मतलब घोड़े ने इम्प्रूव किया है, गुड थर्ड लगा है 1400 में, काफ़ी टाइम बाद, वरना कुछ इंसिडेंट ही चल रहे थे घोड़े के साथ में। बारबेट को एक बार बीट किया हुआ है 1600 में ऑलरेडी, तो इस फील्ड में दूसरा घोड़ा मतलब पिक मेरा बारबेट ही रहेगा। और धुंजी बॉय जी के घोड़ों पे काफ़ी टाइम बाद सूरज नायडू देखने को मिल रहा है और उम्मीद करते हैं कि इस घोड़े को बोर्ड में अपनी राइडिंग से लेके आए। और जैसा मैंने बताया ये ह्यूज कैपेट के साथ में फेवरेट था और ह्यूज कैपेट ने बीट किया था, तो काफ़ी लंबे समय बाद दोनों घोड़े एक साथ फिर भाग रहे हैं। उम्मीद करते हैं कुछ इम्प्रूवमेंट इस घोड़े पे देखने को मिले। पांचवी रेस 1200 मीटर क्लास थ्री की है। सिंगल ही हॉर्स दिख रहा है मुझे यार यहाँ पे, और आपको लोगों को भी दिख रहा होगा प्राउड मैरी नो डाउट काफ़ी इंप्रेसिव विक्ट्रियाँ कह सकते हैं दोनों बैक टू बैक। पौने आठ लेंथों से पहले इमरान खान के नीचे, फिर उसके बाद अभी ट्रेवर के नीचे चार लेंथों से, और सेम डिस्टेंस जा रहा है, सेम क्लास जा रहा है, बस वेट यहाँ पे प्लस जा रहा है, और मेरे ख्याल से वेट का इतना ज़्यादा इशू होना नहीं चाहिए। उम्मीद करते हैं एक और बारी घोड़ा जीते यहाँ पे। छठी रेस 1200 मीटर क्लास टू की है, और यहाँ पे भी मतलब जैसे सूरत तीनों घोड़ों में तीन रेस में मैं पिक लेके चला हूँ, और यहाँ पे अगर अशोका देखा जाए तो अशोका नो डाउट यार, अगर मैं हैदराबाद की करूँ तो मतलब हैदराबाद में जितने भी घोड़े थे शायद 1200 मीटर के डिस्टेंस पे, उन सबको जिस स्टाइल में कहते हैं घोड़े ने यार मतलब विन हुआ था सूरज नायडू के नीचे, मुझे नहीं लगता कि फिर मतलब हैदराबाद में कोई घोड़ा इसको मारता है। और 60 किलो में जा रहा है टॉप वेट में इमरान खान के नीचे। बिल्कुल मैं उम्मीद करूंगा ये घोड़ा दोबारा जीते, 16 घोड़ों में जिस तरीके से जीता था। और बट हैदराबाद में कोई नहीं मारेगा तो एक दूसरा घोड़ा यार यहाँ पे बाहर से आ रखा है, पाँच number the king and I, Mukesh Kumar trainer, और ऑनरशिप सेम है शायद भी वसंत कुमार जी की। ये ऐसा दस बार बैठा है, बहुत जिसे कहते हैं मतलब बढ़िया रन, इंप्रेसिव रन, और बैक टू बैक फॉर्म में फ्रंट रनर है। कोसी कुमार तीनों बार जिता चुका है। जॉकी यहाँ पे ए एस दस बार ऑनर के साथ कनेक्शन, और बिल्कुल ये बाहर का घोड़ा है तो यार सरप्राइज तो कर ही सकता है। और अशोका बुक के हिसाब से डे बेस्ट भी दे रहे हैं, बट अशोका को थोड़ा सा यार नो डाउट इस घोड़े से थोड़ा सा द किंग एन आई से एक वो रहेगा डेंजर जोन में। और आखिरी रेस सातवीं रेस 1400 मीटर की है, क्लास फोर की। घोड़े यहाँ पे एक number Warcaster, queen empress, honourable lady, burgundy black, बहुत घोड़े दिख रहे हैं, बट मैं सिंगल पिक लेके चलूँगा। तीन number honourable lady A Imran Khan, jockey बहुत बढ़िया बैठा दिया इस बारी टॉप वेट के हिसाब से साढ़े इकसठ में, और इमरान खान वेट छप्पन किलो का खुद है। उम्मीद करते हैं एक बेटर रन देखने को मिले, पोटेंशियल है घोड़े पे, और नो डाउट पीछे से आता भी उड़ता ही हुआ है ये। 200 मीटर शॉर्ट जाना है, उम्मीद करते हैं जीते। और ठीक है दोस्तों, इसी के साथ आप सभी को यार हैदराबाद के लिए बेस्ट ऑफ लक और ऑल द बेस्ट. मिलते हैं इसके बाद दिल्ली में। ठीक है दोस्तों, बाय, टेक केयर मेरे भाइयों, बाय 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 बाय।